यहाँ है बिपाशा, प्राचीन नाम है नदी का और इसका आधुनिक नाम है ब्यास। कैसे याद रखेंगे? बिपाशा बसु केवल नाम रखिए, यानी बिपाशा बसु को ध्यान दीजिए। जैसे बिपाशा बसु का फिगर आया आप समझ लेंगे कि बिपाशा जो नदी है उसका ब से ही कुछ नाम होगा, तो ब से ब्यास ही होगा, कहीं और कोई नदी इसमें मिलेगी नहीं, ब्यास। देखेंगे यहाँ पे प्राचीन नाम मैंने लिख दिया, यहाँ पे आधुनिक नाम, फिर यहाँ प्राचीन नाम और आधुनिक नाम सभी नदियों के, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट थी। और इसे लुसेंट के तेरहवें संस्करण में पेज नंबर छः पे देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने लिख दिया है। पहली है क्रुब नदी, और क्रुब नदी जो कि पुराना नाम था क्रुब नदी, और नया नाम है कुर्रम। कैसे याद रखेंगे? क्रुब, क्रुब से ऊब पकड़िए, और ऊब जाते हैं ना तो आप क्या करते हैं, रम पीने जाते हैं या रम पीते हैं तो रम, कुर्रम पकड़ लेंगे। नेक्स्ट है कुभा, तो कोई भाग गया, कुभा, कुभा कौन भाया, कोई भाग गया और भाग गया, कोई भाग गया तो भाई कबूल कर लो, तो कबूल यानी काबुल पकड़ लेंगे। नेक्स्ट है वितस्ता नदी और इसका आधुनिक नाम है झेलम। याद कैसे रखेंगे? वितस्ता से बहुत सस्ता, कोई शब्द पकड़िए बहुत सस्ता, और बहुत सस्ता है, आपने कोई सामान ले लिया तो आपको क्या करना पड़ेगा, उसे झेलना पड़ेगा, तो झेलो। नेक्स्ट है आस्किनी चिनाब। याद कैसे रखेंगे? मान लीजिए कि आप कहीं जाते हैं हमेशा घूमने के लिए, तो जब भी कुछ खरीदते हैं, किनी यानी भोजपुरी शब्द है कीनना खरीदना, तो वो क्या है कि मान लीजिए कि आप रोज जा, जब भी जाते हैं घूमने तो आप कुछ खरीदते हैं, लेकिन आज जो है कीनेगी आपकी फ्रेंड कीनेगी, और क्या कीनेगी, चना खरीदेगी, चना खरीदेगी यानी चना कीनेगी, तो चिनाब हो गया। नेक्स्ट है परुषणी, और रावी नदी है, इसका नाम नया, तो याद कैसे रखेंगे? परुषणी, परुषणी से पुरुष और उसमें अड़ी परुषणी बन जा रहा है। आपने, आप जानते हैं कि तीन तरह के जेंडर्स होते हैं, कौन कौन से, मेल, फीमेल और ट्रांसजेंडर। एक नया जेंडर अगर नहीं जानते हैं तो इसको जान लीजिए, परुषणी यानी कि पुरुष की तरह होगा और उसमें अड़ी लगा दिया परुषणी। और परुषणी ये तीनों जैसे भी जेंडर हैं सबको कौन बनाते हैं, रब बनाते हैं। परुषणी को भी रब ने बनाया, रब बना दिया, तो इस तरह से याद करेंगे रावी। नेक्स्ट है सतुद्री, सतलज नदी को कहते हैं। कैसे याद रखेंगे? शत्रु, यहीं से पकड़ लीजिए, शत्रु, शत्रु पकड़िए। शत्रु हमेशा क्या करते हैं, जलते ही रहते हैं, तो जलते हैं यानी कि सतलज पकड़ लेंगे, क्योंकि जल, जल फल कहीं ऐसा कुछ नहीं इसमें दिया होगा कहीं भी, तो सतलज ही मिलेगा आपको। नेक्स्ट है बिपाशा, और बिपाशा से केवल आप याद रखिए कि बिपाशा बसु, उनका नाम बस देखिए या फिर फिगर आप ध्यान लीजिए अपने माइंड में, बिपाशा बसु, बिपाशा और ब्यास, इस तरह से आप पकड़ लेंगे। नेक्स्ट है सदानीरा, और इसका नाम है गंधक। कैसे याद रखेंगे? सदा नीरा, सोचिए कि आपके घर के आसपास या कहीं भी हमेशा नीर लगा रहता है, नीर पानी भरा रहता है, और पानी भरा रहता है तो सड़ेगा गलेगा तो गंध आएगी। तो इसी तरह से याद रखेंगे कि सदा नीरा, सदा नीर है हमारे घर के आसपास और वहां पे गंध आती रहती है, ऐसा करके सोच सकते हैं। नेक्स्ट है दृश्यदत्ती, जो कि घाघरा नदी को कहते हैं। याद कैसे रखेंगे? दृश्य, दृश्य हमेशा घाघरा पे ही जाता है आपका। गोमती, और इसका आधुनिक नाम है गोमल। कैसे याद रखेंगे? गोमती से गौ पकड़िए, और गो क्या होती है? बिल्कुल कोमल होती हैं, कोमल से गोमल ही पकड़ेंगे, गो गौ जो है गोमल कोमल होती हैं। नेक्स्ट है सुवस्तु, और इसका आधुनिक नाम है स्वास्थ्य। याद कैसे रखेंगे? सुवस्तु यानी कि मान लीजिए कोई अच्छी वस्तु है, सुवस्तु अच्छी वस्तु है, और जब अच्छी वस्तु होगी तो उसकी सब बात करेंगे। इस तरह से हमने कंप्लीट कर लिया। एक चीज़ मैं आपसे कहना चाहूँगा कि अगर आप कोई भी वीडियो देखते हैं तो आप कमेंट जरूर करें, ताकि इससे पता चलता है कि हाँ आप लोग देख रहे हैं, और देख रहे हैं तो आपको अच्छा लग रहा है, नहीं अच्छा लग रहा है, जो भी हो आप कमेंट करिए। दूसरी बात कि आपको किस तरह की वीडियो चाहिए और किस टॉपिक पे चाहिए, अगर आपको जिस टॉपिक पे चाहिए आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। रही बात, कुछ लोगों ने कमेंट किया था कि लूसेंट मैं टॉपिक वाइज कराऊं, तो मैं जल्दी ही टॉपिक वाइज कराऊंगा, स्टार्टिंग से history का अलग, ज्योग्राफी का अलग, इकोनॉमिक्स का अलग, जितने भी सब्जेक्ट हैं सब, जितना भी पूरा लूसेंट दिया गया सबको टॉपिक वाइज मैं कराऊंगा। बस दो से एक दो दिन के बाद ही मैं शुरू करने जा रहा हूँ, ओके। लेकिन वैसे मैंने बहुत सारे लूसेंट का कंप्लीट करा दिया, अगर आपने नहीं देखा है तो आप देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, अदरवाइज आप Play list में जाकर के वहां पर क्लिक करके देख सकते हैं, ओके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जय हिंद।